आज हम लोग बात करने वाले हैं कि best online course platform कौन सा है, कहां पर आपको अपने courses क्रिएट करने चाहिए। बेसिकली आज हम लोग करेंगे thinkific vs Teachable का कंपैरिजन। हाय गाइस, मेरा नाम है Kripesh Adwani. यहाँ पर मैं डिजिटल टूल्स के रिलेटेड वीडियोस बनाता रहता हूँ। आज हम लोग बात करने वाले हैं thinkific vs Teachable के बारे में। दोनों काफ़ी पॉपुलर online course platform है, दोनों वन ऑफ द बेस्ट है। तो दोनों को आज हम लोग डिटेल में जानेंगे कौन सा प्लेटफॉर्म आपको कब लेना चाहिए, कब किसको अवॉइड करना चाहिए, कौन सा फीचर किसमें ज़्यादा अच्छा है, सब कुछ ए टू जेड आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। नाउ कोर्स क्रिएशन में मेरा क्या एक्सपीरियंस रहा है, मैंने बहुत सारे एक तो courses अटेंड करें तो मेरे पास एक स्टूडेंट perspective है, मेरे खुद के ट्रेनिंग प्रोग्राम्स हैं तो मेरे पास क्रिएशन का भी एक्सपीरियंस है। देन मैंने अभी रिसेंटली डेडिकेटेड वीडियोस बनाए थे thinkific के लिए और Teachable के लिए, तो वहाँ से मेरे पास एक्सपीरियंस है। और मैंने बहुत सारे और भी platforms यूज़ करे हैं। अब बहुत सारे और भी यहाँ पे कौन से platforms आते हैं, एक तो Udemy आता है। अगर आपको मार्केट प्लेस चाहिए, अगर आपको एड्स रन करने नहीं आते, अगर आपके पास ऑलरेडी ऑडियंस बिल्ड नहीं है, तो फिर शायद से ये दोनों प्लेटफॉर्म आपके लिए उतने ज़्यादा ज़रूरी नहीं रहेंगे। बेटर है कि आप लोग Udemy पे जाओ, वहाँ पर आपको ज़्यादा मार्केटिंग की रिक्वायरमेंट नहीं रहेगी, वहाँ पर आपको एक खुद ही ऑडियंस मिल जाती है। दूसरा प्लेटफॉर्म जो मैंने यूज़ किया था वो है Spayee। Spayee इंडिया का ही है, लेकिन वो मुझे इतना अच्छा नहीं लगा। वो मैंने लास्ट ईयर यूज़ किया था, तो अभी उसमें कुछ इंप्रूवमेंट्स होने हैं, कुछ शायद से हो भी गए होंगे, लेकिन लास्ट ईयर मेरा एक्सपीरियंस ज़्यादा अच्छा नहीं था Spayee के साथ में। तीसरा यहाँ पर मैंने एक ऐप सुमो की लाइफ टाइम डील खरीदी थी FreshLMS की, वो भी कुछ मुझे ज़्यादा पसंद नहीं आया, उसमें भी अभी इंप्रूवमेंट्स हो रहे हैं। अब हम लोग आते हैं मेन टॉपिक के ऊपर, Teachable versus Thinkific. User interface यहाँ पर दोनों के अच्छे हैं, दोनों ने यहाँ पर टाइम के साथ में उसको इनोवेट किया है, काफ़ी टाइम से वो लोग हैं तो उनको पता है क्या चीज़ें वर्क करती हैं। For user interface both are good. अब अगर टाइप्स ऑफ लेसन की बात करूँ तो आप लोग दोनों में ही वीडियोस, टेक्स्ट, क्विज एम्बेड कर सकते हो, पीडीएफ लेसन, ऑडियो लेसन और डाउनलोडेबल लेसन यहाँ पे क्रिएट कर सकते हो। अब यहाँ पे डिफ्रेंशिएटिंग क्या है, पहले तो यहाँ पे टेक्स्ट लेसन की बात करूँ तो Teachable में जो फॉर्मेटिंग बार रहता है ऊपर का, वो नीचे स्क्रॉल नहीं होता है, बल्कि thinkific में जैसे आप लोग नीचे जाते रहते हो वो फॉर्मेटिंग बार स्टिक रहता है टॉप पर, तो वो थोड़ा ईजी हो जाता है। क्विज की बात करूँ तो Teachable में आपको पासिंग ग्रेड मिल जाता है, लेकिन वो सिर्फ PRO प्लान में रहता है, thinkific में कोई पासिंग ग्रेड नहीं है। और क्विज में आपको thinkific में एक्सप्लेनेशन भी मिल जाता है कि ये वाला आंसर सही है तो क्यों है, ये वाला आंसर अगर गलत है तो क्यों है। Teachable में ऐसा कोई ऑप्शन नहीं मिलता है हमें। सर्वे भी यहाँ पर आपको thinkific में दिख जाता है, Teachable में सर्वे का ऑप्शन नहीं है, हालांकि आप लोग एम्बेड कर सकते हो गूगल फॉर्म से। यहाँ पर कोडिंग लेसन की बात करूँ तो thinkific में आज सच यहाँ पे कोडिंग लेसन का कोई ऑप्शन नहीं है। Teachable में आपको कोडिंग लेसन के ऑप्शन मिल जाते हैं जो कि कलर कोड भी हो जाते हैं, तो वो बहुत अच्छी बात है। फिर यहाँ पर कोचिंग प्रोडक्ट भी है जो आपको Teachable के ऊपर देखने को मिलेगा। अगर आपको फ्रीलांसिंग करनी है या फिर कंसल्टेंसी भी करनी है तो आप लोग यहाँ पे कोचिंग प्रोडक्ट का यूज़ कर सकते हो। सो thinkific यहाँ पर क्विज और सर्वे में थोड़ा अच्छा है, Teachable यहाँ पर अच्छा है जो उनके कोचिंग प्रोडक्ट्स है और जो उनके कोडिंग लेसन्स है। वीडियो होस्टिंग की बात करूँ तो दोनों यहाँ पर विस्टिया होस्टिंग का यूज़ करते हैं वीडियो को होस्ट करने के लिए। तो वीडियो होस्टिंग में यहाँ पर आपको कोई प्रॉब्लम दोनों में नहीं आएगी, दोनों की स्पीड अच्छी है, प्लेबैक ऑप्शंस भी दोनों में अच्छे हैं।
जो एक चीज़ यहाँ पर डिफ्रेंशिएटिंग लगी है वो है मुझे thinkific में। Thinkific में यहाँ पर आपको वीडियो लाइब्रेरी मिल जाती है जहाँ से आप लोग सारे वीडियोस एक ही जगह पे मैनेज कर सकते हो जो भी आपने अपलोड करे हैं। वहाँ से आप लोग इनके एनालिटिक्स भी देख सकते हो कि कौन से वीडियो को यहाँ पे कितने परसेंटेज व्यूज़ मिले हैं। तो ये चीज़ यहाँ पर thinkific को थोड़ा बेटर बना देती है Teachable के कंपैरिजन में। कमेंट्स की बात करूँ तो आप लोग यहाँ पे Teachable में कमेंट्स कर सकते हो। Thinkific में हमें डिस्कशन के ऑप्शंस मिलते हैं। मुझे यहाँ पर Thinkific का जो कमेंटिंग वाला सिस्टम है, डिस्कशन वाला, वो थोड़ा ज़्यादा बेटर लगता है। ड्रिप कंटेंट की बात करूँ तो आपको यहाँ पर दोनों में ही ड्रिप कंटेंट मिल जाता है। मतलब आप लोग यहाँ पे शेड्यूल कर सकते हो अपने कंटेंट को कि कब आपका लेसन यहाँ पे रिलीज होगा। लेकिन यहाँ पर Teachable में एक प्रॉब्लम है कि सिर्फ यहाँ पर आप लोग चैप्टर्स को ही ड्रिप कर सकते हो, जो चैप्टर्स के अंदर लेसन है वो एक ही साथ रिलीज होंगे। बल्कि Thinkific में ऐसा नहीं है। Thinkific में आप लोग अपने अलग अलग चैप्टर के लिए डेट भी सेट कर सकते हो। फॉर एग्जांपल हमने यहाँ पे एक कोर्स लॉन्च किया बेसिक्स ऑफ मेडिटेशन का। यहाँ पर जो चैप्टर वन था उसमें हमारे सात लेसन थे, तो मैं चैप्टर वन के जो सात लेसन है वो अलग अलग दिन के लिए शेड्यूल कर सकता हूँ। डे वन पे पहला लेसन जाएगा, डे टू पे सेकंड लेसन जाएगा। सो मेरे हिसाब से Thinkific is a clear winner for drip content. Payment options की बात करूं तो यहाँ पर Thinkific में आपको बेसिक प्लान में इनके वन टाइम और फ्री का ऑप्शन मिल जाता है। सब्सक्रिप्शन या फिर ईएमआई ऑप्शंस के लिए आपको इनका PRO वाला प्लान लेना पड़ेगा। Teachable में यहाँ पर आपको ये सारी चीज़ें उनके बेसिक वाले प्लान में ही मिल जाती है। स्टूडेंट perspective की बात करूँ तो स्टूडेंट perspective से दोनों ही काफ़ी अच्छे हैं, दोनों के कोर्स प्लेयर्स भी अच्छे हैं। रिसेंटली यहाँ पे Teachable ने इंट्रोड्यूस किया था Teachable डिज़ाइन, जिसकी वजह से उन्होंने अब अपने इंटरफेस के ऊपर थोड़ा और यहाँ पर काम कर लिया है। और Teachable में एक और फीचर मिलता है हमें फ्री प्रीव्यू का, जो कि बिना रजिस्ट्रेशन के भी हो सकता है। फ्री प्रीव्यू आपको दोनों में मिल जाएंगे, लेकिन Teachable पे आप लोग उसको बिना रजिस्टर करे देख सकते हो। अगर मैं Thinkific पे कोई लेसन यहाँ पे फ्री प्रीव्यू करता हूँ तो पहले यूज़र को रजिस्टर करना पड़ेगा फॉर फ्री, फिर वो उसको देख सकता है। अब एक PRO भी है, कॉन भी है, अगर रजिस्टर करेगा तो आपको उसका ईमेल मिल जाएगा, आप उससे बाद में वापस से रीच आउट कर सकते हो। Teachable में वो चीज़ नहीं है। सो फ्री प्रीव्यू वाला फीचर काफ़ी हद तक डिपेंड करेगा कि आपको उसका क्या यूज़ है। सो मेरे हिसाब से स्टूडेंट perspective में it's a tie. Landing page builder की बात करूं तो पहले Teachable ज़्यादा अच्छा हुआ करता था, लेकिन Thinkific ने पिछले साल यहाँ पे काफ़ी इंप्रूवमेंट्स किए हैं। रिसेंटली भी उसने काफ़ी अच्छे इंप्रूवमेंट्स किए हैं। एंड मेरे हिसाब से यहाँ पर Thinkific एक क्लियर विनर है, क्योंकि यहाँ पर आपको काफ़ी सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं। अपसेल करना है, काउंटडाउन टाइमर डालना है, videos, F A Q, C T A banner, ये चीज़ें आप इनके हर पेज में डाल सकते हो। होम पेज पे डाल सकते हो, चेकआउट पेजेस पे डाल सकते हो, वीडियो पेज जो प्ले हो रहा है उसके नीचे मैं कोई सी टी ए बैनर डाल सकता हूँ, काउंटडाउन बैनर डाल सकता हूँ। किसी स्टूडेंट ने ऑलरेडी एनरोल करके रखा है, उसमें जो कोर्सेज जो उसको दिख रहे हैं उसके नीचे मैं एक उसको यहाँ पर अपसेल कर सकता हूँ। तो इन्होंने यहाँ पर अपसेल के फीचर्स हर जगह पे डाल दिए। पहले ये कंप्लेंट थी Thinkific से कि वो ज़्यादा अपसेलिंग के लिए ऑप्शंस नहीं देता है, अब उसने ये वाली प्रॉब्लम रिजॉल्व कर दी है। नाउ पेज बिल्डर में Teachable is easier to use compare to Thinkific, लेकिन as a whole Thinkific is much better right now. Notification की बात करूँ तो नोटिफिकेशन यहाँ पर आप लोग दोनों में एडिट कर सकते हो, दोनों में आपको लगभग सेम चीज़ें मिल जाती है। एनालिटिक्स की बात करूँ तो आप लोगों को Facebook pixel, Google analytics, segment dot I O दोनों में मिल जाता है। यहाँ पर आपको Thinkific में मिक्स पैनल भी मिल जाता है एक एक्स्ट्रा, तो mix panel is really good अगर आपको courses के एनालिटिक्स चाहिए तो मिक्स पैनल एक अच्छी सर्विस है। पेमेंट इंटीग्रेशन की बात करूं तो यहाँ पर thinkific पे आपको स्ट्राइप और पेपाल दोनों का ऑप्शन मिलता है। नाउ स्ट्राइप के ऑप्शन आ जाने से जो आपको फीस लगती है वो काफ़ी कम हो जाती है compare to PayPal. Plus Indian debit card भी हम लोग यहाँ पे एक्सेप्ट कर सकते हैं और रेप्यूटेड पेमेंट गेटवे भी है, तो स्ट्राइप का होना एक अच्छी बात है। Teachable की बात करूँ तो इनका Teachable पेमेंट्स है, इनका खुद का पेमेंट गेटवे है जो स्ट्राइप एक्सप्रेस के ऊपर बना हुआ है, लेकिन इंडिया में फ़िलहाल वो अवेलेबल नहीं है। और फिर हमारे पास आता है पेपाल का ऑप्शन है, स्ट्राइप का ऑप्शन है, लेकिन वो इनके सिर्फ PRO प्लान में, बेसिक प्लान में आपको स्ट्राइप का ऑप्शन नहीं मिलेगा। ना यही एक मेन रीज़न है कि यहाँ पर मैं thinkific का मेनली यूज़ करता हूँ, क्योंकि अगर मैं यहाँ पे Teachable पे पेमेंट्स देखूँ तो यूएस में मुझे two point nine percent plus thirty cent लग रही है अगर यूएस से कोई ले रहा है तो। अगर और अगर इंटरनेशनली कोई ले रहा है, अगर इंडिया से कोई ले रहा है तो ऑलमोस्ट यहाँ पे मुझे 3.9% और 30 सेंट्स लगते हैं। और पेपाल यहाँ पे और भी डिफरेंट डिफरेंट फीस कलेक्ट करता रहता है, तो पेपाल फीस के मामले में अच्छा नहीं है। स्ट्राइप की बात करूँ तो यहाँ पे मुझे 2% लगती है इंडियन कार्ड्स के लिए और बाहर के कार्ड्स के लिए 3% लगती है। और जब अमेरिकन एक्सप्रेस वगैरह आ जाते हैं तो थोड़ी और इंक्रीज हो जाती है। But overall I think Stripe is a much better option अगर आप लोग इंडिया से है तो। डजेंट मैटर आपकी ऑडियंस यूएस से आ रही है, कनाडा से आ रही है, इंडिया से आ रही है, Stripe is a better option. Zapier integration की बात करूं तो ज़ेपियर ट्रिगर्स आपको दोनों के बेसिक प्लान में देखने को मिल जाते हैं। अगर आपको ज़ेपियर एक्शन चाहिए तो Teachable में आपको इनका PRO प्लान लेना पड़ेगा, और अगर आपको thinkific पे चाहिए तो आपको इनका PRO प्लस ग्रोथ प्लान लेना पड़ेगा, जिसकी प्राइसिंग थोड़ी इंक्रीज हो जाती है compare to number of students that you are having. तो सिर्फ अगर आपको ज़ेपियर ट्रिगर्स चाहिए तो Thinkific is a better choice, लेकिन अगर आपको ज़ेपियर के एक्शंस भी चाहिए तो फिर I think Teachable is a better option. Affiliates की बात करूं तो दोनों में ही सपोर्ट है, लेकिन Teachable में आपको इनके PRO प्लान के लिए जाना पड़ेगा अगर आपको एफिलिएट्स ऐड करने हैं अपने कोर्स के लिए तो। लेकिन thinkific में वही चीज़ आप लोग इनके बेसिक प्लान में भी कर सकते हो। So for affiliates Thinkific is our winner. Email integration की बात करूं तो Teachable पे यहाँ पे कन्वर्ट किट है, मेल चिम्प है। Thinkific की बात करूं तो यहाँ पे Mailchimp, Constant Contact, ConvertKit, AWeber. तो thinkific के पास यहाँ पे ज़्यादा ऑप्शंस है, तो it's a clear winner here. Apart from that आपको दोनों पे ज़ेपियर ट्रिगर्स भी मिल जाते हैं। इंटीग्रेटेड ईमेल्स की बात करूं कि आप लोग कोर्स प्लेटफॉर्म से ही ईमेल्स भेज सकते हो, तो thinkific में आप लोग एक ही स्टूडेंट को एट अ टाइम भेज सकते हो, सारे स्टूडेंट्स को सबको एक साथ नहीं भेज सकते हो इनके बेसिक प्लान पे। वहीं पर ही Teachable पे आप लोग सारे स्टूडेंट्स को एक साथ भेज सकते हो। और Teachable में एक और चीज़ है यहाँ पर, वो है नोटिफिकेशन टेम्पलेट्स को एडिट करने की फैसिलिटी। मतलब जैसे ही कोई साइन अप करता है उनको एक ईमेल जाता है, तो यहाँ पर आप लोग उसको भी एडिट कर सकते हो। तो अगर आपकी यहाँ पे क्रिएटिविटी है, आपको पता है कि मुझे कौन से लिंक्स देने हैं, उसको कौन सी चीज़ उसको बतानी है एनरोलमेंट के टाइम पर, तो ये चीज़ काफ़ी अच्छी लगी है मुझे Teachable में। So for email integration Teachable is better than Thinkific. Customer support की बात करूं तो thinkific पे आपको मंडे टू फ्राइडे ईमेल के थ्रू रिप्लाई मिल जाएगा। मेरे एक्सपीरियंस में मुझे सैटरडे को भी मिले, संडे को भी मिले हैं।
और कभी तीस मिनट के अंदर आ जाते हैं, कभी एक दिन भी लग जाता है, लेकिन जो उनके रिस्पॉन्स थे वो काफ़ी हेल्पफुल थे, प्लस जो उनका नॉलेज बेस था वो भी काफ़ी अच्छा था। Teachable की बात करूँ तो इनका लाइव चैट सपोर्ट भी है जो हमेशा ऑनलाइन नहीं रहता है, और इनका Monday to Sunday email support भी चलता रहता है। मेरे एक्सपीरियंस में Teachable पे मुझे ज़्यादा फास्ट रिप्लाईज आए थे कंपेयर टू Thinkific, लेकिन हमेशा उनके रिप्लाई ज़्यादा हेल्पफुल नहीं थे। कभी कभार मुझे उनसे दो तीन क्वेरी करनी पड़ी, तो ऑन एन एवरेज मुझे दोनों में सिमिलर टाइम ही लगा था सिमिलर क्वेरीज के लिए। नॉलेज बेस दोनों का ही अच्छा है एंड इन शॉर्ट अगर मैं बताऊं तो दोनों का कस्टमर केयर में कुछ ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है। दोनों रेप्यूटेड कंपनीज है, आपसे अच्छे खासे पैसे भी ले रहे हैं, तो उनका कस्टमर केयर सपोर्ट भी काफ़ी अच्छा है। आपकी प्रॉब्लम्स दोनों में सॉल्व हो जाएगी। तो for customer support it's a tie. Coupons की बात करूं तो यहाँ पर आप लोग कूपन्स दोनों में ही क्रिएट कर सकते हो। Teachable में आपको बल्क कूपन जनरेटर का ऑप्शन भी मिल जाता है, जिसमें आप लोग यूनिक कूपन जनरेट कर सकते हो बल्क में, लेकिन Thinkific के बेसिक प्लान पे आपको ये ऑप्शन नहीं मिलता है। सो अगर आपको बल्क में यूनिक कूपन कोड जनरेट करने हैं तो I think Teachable is a better option. Now इससे पहले मैं आपको प्राइसिंग के बारे में बताऊं, मैं यहाँ पर आपको एक डिस्क्लेमर देना चाहूँगा कि Teachable और Thinkific दोनों ने मुझे इस वीडियो के लिए स्पॉन्सर नहीं किया है। हालांकि अगर आप लोग मेरे नीचे दिए गए लिंक से परचेस करोगे तो इससे मुझे थोड़ी कमीशन मिलेगी बिना कुछ आपके एक्स्ट्रा कॉस्ट पे किए हुए। इनफैक्ट आपको यहाँ पे सबसे बेस्ट डिस्काउंट ही मिलेगा। तो अगर आपको मेरे वीडियोस पसंद आते हैं तो आप लोग मुझे सपोर्ट कर सकते हैं मेरे नीचे दिए गए लिंक से परचेस करके। Thank you. प्राइसिंग की बात करूं तो Thinkific की यहाँ पे प्राइसिंग स्टार्ट होती है डॉलर थर्टी नाइन से इनके बेसिक प्लान के लिए, एंड इनकी जो PRO प्लान की है वो डॉलर सेवेंटी नाइन पे जाती है अगर मैं एनुअली परचेज करता हूँ तो। वहीं पर ही अगर मैं Teachable की बात करूँ तो जो इनकी एनुअल प्राइसिंग है वो डॉलर ट्वेंटी नाइन से स्टार्ट होती है और PRO प्लान के लिए जाती है डॉलर नाइन्टी नाइन तक। अब यहाँ पर Thinkific पे अगर हम लोग आते हैं तो इनका फ्री प्लान भी है जो आपको Teachable पे नहीं मिलेगा। फ्री प्लान पे लिमिटेशन है कि सिर्फ आप लोग एक ही कोर्स बना सकते हो। Teachable पे एक और चीज़ आपको ध्यान रखनी चाहिए कि जो इनका बेसिक प्लान है वो डॉलर ट्वेंटी नाइन का है, जिसमें आपको फाइव परसेंट की ट्रांजेक्शन फी भी देनी पड़ेगी एक्स्ट्रा। एक तो पहले आपको यहाँ पे पेपाल यूज़ करना पड़ेगा और इसके ऊपर फाइव परसेंट ट्रांजेक्शन की फीस भी देनी पड़ेगी। सो यहाँ पर आपको Teachable थोड़ा ज़्यादा सस्ता दिख रहा होगा डॉलर ट्वेंटी नाइन पे, लेकिन यहाँ पर Thinkific की जो प्राइस टू वैल्यू रेशियो है वो ज़्यादा अच्छा है। अब यहाँ पर Thinkific का एक PRO प्लान है, फिर इसके ऊपर इनका ग्रोथ प्लान भी आता है। आपको इन दोनों की प्राइसिंग सेम दिख रही होगी, लेकिन अगर आपके सौ स्टूडेंट से ज़्यादा ऊपर हैं तो फिर यहाँ पर आपको हर एक स्टूडेंट के लिए डॉलर टेन सेंट ज़्यादा देने पड़ेंगे, पॉइंट वन जीरो डॉलर ज़्यादा देना पड़ेगा हर एक स्टूडेंट के लिए। तो अगर यहाँ पर आपके सौ स्टूडेंट्स हैं तो आपको नाइन्टी नाइन डॉलर्स पर मंथ ही लगेगा ग्रोथ पैकेज के लिए। और अगर आप लोग यहाँ पे ऊपर जाते जाओगे, मान लो आपके यहाँ पे साढ़े तीन हज़ार स्टूडेंट्स है, तो फिर आपको हर महीने यहाँ पे डॉलर थ्री फोर जीरो लगेंगे। डिस्काउंट कूपन कोड की बात करूँ तो Thinkific पे आपको एक महीने का फ्री ट्रायल और Teachable पे आपको दो महीने का फ्री ट्रायल मिल जाएगा। आप लोग चाहे तो इसका यूज़ कर सकते हैं, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएंगे। और अगर यहाँ पर कोई और अच्छे ऑफर्स आते हैं तो उस लिंक को मैं ऑटो अपडेट कर दूंगा, आप लोग उस लिंक पे चले जाके एक बार चेकआउट कर लीजिएगा, जो भी बेस्ट ऑफर रहेगा वो आपको मिल जाएगा। और अगर कुछ कूपन कोड्स मिलेंगे तो वो भी मैं आपको बता दूंगा। अभी फिलहाल इनके ट्रेनिंग प्रोग्राम्स नहीं है, अगर मुझे लगा कि इसकी परचेजेस यहाँ पे ज़्यादा हो रही है तो फिर मैं इसका ट्रेनिंग प्रोग्राम भी डाल दूंगा उन लोगों के लिए जो लोग मेरे लिंक से यहाँ पे परचेस कर रहे हैं। सो आपको यहाँ पे Teachable कब लेना चाहिए? अगर आप लोग यहाँ पे कोडिंग लेसन्स क्रिएट कर रहे हैं, अगर आपको PRO प्लान चाहिए, अगर आपको जेपियर एक्शंस चाहिए, वेब हुक्स भी चाहिए, और अगर आपको बल्क में कूपन जनरेट करने यूनिक, तो फिर Teachable एक अच्छा ऑप्शन रहेगा। अब आपको यहाँ पे Thinkific कब लेना चाहिए? अगर आपको बेसिक या फिर फ्री वाला प्लान चाहिए, अगर आपको एफिलिएट सिस्टम चाहिए बेसिक प्लान पे, अगर आपको स्ट्राइप पेमेंट गेटवे चाहिए, आपको कम फीस पे करनी है, आपको ट्रांजैक्शनल चार्जेस एक्स्ट्रा नहीं देने हैं, और अगर आपको एक अच्छा पेज बिल्डर भी चाहिए साथ में, तो फिर मेरे हिसाब से Thinkific एक बेटर ऑप्शन रहेगा। सो, मैंने यहाँ पे पर्सनली क्यों Thinkific लिया है? Thinkific लेने का यहाँ पर मेरे पीछे दो रीजंस थे मेनली। पहले तो जीरो ट्रांजैक्शनल फीस थी इनके बेसिक प्लान पे, सेकंड यहाँ पे स्ट्राइप पेमेंट का मुझे ऑप्शन मिल गया था, और अब तो इनका पेज बिल्डर भी अच्छा हो गया है। सो इन शॉर्ट, अगर आप लोग यहाँ पर अभी स्टार्ट कर रहे हो तो फिर आप लोग Thinkific के फ्री या फिर बेसिक प्लान का फ़ायदा उठा सकते हो। अगर आप एक एक्सपीरियंस क्रिएटर हो, आपके बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं, तो फिर Teachable का जो PRO वाला प्लान है वो आपके लिए अच्छा रहेगा। सो, अगर आपको इस टॉपिक से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन है तो आप लोग मुझसे नीचे कमेंट में पूछ सकते हैं, मैं मैक्सिमम क्वेश्चंस का रिप्लाई करने की कोशिश करूँगा। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो आप लोग मेरे नीचे दिए गए लिंक से परचेज भी कर सकते हैं। मैं उसमें जो बेस्ट coupon code रहेगा वो हमेशा अपडेट कर दूंगा, तो एक बार आप वो जाके चेक कर सकते हैं। And that's all for this one. I will see you guys in the next one. Goodbye.